आज आपके साथ हम आलू की जो रेसिपी सेयर करने वाले हैं उसे आप पूरे ब्रत में भी बना कर खा सकते हैं और अगर आप ब्रत नहीं है न तो भी आप आराम से इसको बना कर खाइए बहुत यदा टीस्टी लगता है तो चलिए बराना स्टार्ट करते हैं वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी तो लाइको से एर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा तो यहाँ पर हमने 5-6 आलू ले लिये हैं मेडियम साइस के हैं ये और इनको पानी से साफ करने के बाद इसका हम छिलका हटा लेते हैं और उसके बाद फिर से इसे एक बार साफ कर लेंगे अच्छे से क्योंकि ये हम व्रत के लिए बना रहे हैं आप इसको बीना व्रत के भी बना सकते हैं और ये इतना ज्यादा इजी है आ और इतना टेस्टी लगता है कि हमेशा आप इसे हर व्रत में खाना पसंद करेंगे तो आलूओं को देखिए हमने इसका छिलका हटा लिया है अब इसको इस तरीके से गोल टुकडों में कट कर लेते हैं और इसकी जो थिकनेस है न वो हमें बहुत ज़्यदा पतली नहीं रखनी है और बहुत ज़्यदा मोटी भी नहीं रखनी है तो मीडियम ही रखिएगा देखिए इस तरीके से इसे कट करते जाना है और काट काट करना इसे हमें पानी में रखना है जिसे की जो आलू है वो काले भी ना पड़े तो इसलिए हमने पानी का एक बोल ले लिया है सारे आलूओं को हमने कट कर लिया है अब इसे एक बार अच्छे से पानी से साफ करके फिर इसको इस टेन आउट कर लेते हैं तो ये देखिए इसके जो पीसेज हैं इस तरीके के कट की हैं हमने मतब बहुत पतला नहीं रखना है आप थोड़ा मोटा रखेंगे चलेगा तो चलिए अब इसका हम पानी हटा देते हैं तो इसको हमने पानी से चान लिया है और ये देखिए इसके जो टुकड़े है ऐसे ही आपको रखने हैं तो चलिए अब हम बैटर तयार करते हैं आलू को हमने रख दिया है साइड में यहाँ पर हमने लेना है एक कप की जितना सिंगाडे का आटा तो यह हमने कल्ची से लिया है तो टोटल वैसे यह एक कप था तो एक कप सिंगाडे की आटे के लिए हम इसमें एट करेंगे एक शोटी चम्मजीरा टेस्ट के कॉर्णिंग इसमें डालेंगे सेंधा नमक और इसी में मैंने काली मिर्ज का पौडर भी मिला लिया है देखिए आपको ब्लैक दिख रहा होगा थोड़ा थोड़ा ना तो इसी में काली मिर्ज का पौडर भी मिक्स है तो सिंधा नमा काली मिर्श पॉर्डर हमने डाल दिया है, थोड़ी सी कटी होई हरी मिर्श ही डालेंगे, तीखा तो होना ही चाहिए ना, अगर आप नहीं खाते हैं ब्रत में हरी मिर्श, तो आप इसको स्किप कीजिए, कटी होई धनिया की पत्ती एड़ करेंगे, वो भी थ बहुत ही हिसाब से डालिएगा, क्योंकि अगर इसमें थोड़ा सा भी पानी ज्यादा हो गया तो फिर आप बनान ही पाएंगे, और आपको सिंखाड़े काटा फिर से आइड़ करना पड़ेगा, तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालते जाएंगे, और इसका जो बेटर है न, वो लंप्स फ्री बनकर तयार होना चाहिए, इसमें गुठलियां या कोई लंप्स नहीं होने चाहिए, तो मतलब एक दम स्मूथ इसका पेस्ट बनाईएगा, और ये बहुत ही इसली हो जाता है, आप इसमें और फी चीज़ें आइड़ कर सकते हैं, जो आप में खाते हों, तो ये देखिए, अब इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, इसी तरीके की होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा इसे पतला नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए, गिराने के तरीके से आप देख सकते होंगे, किस का बेटर किस टाइप का इसकी जो consistency है थिकने से वो किस type की है है ना तो बस ऐसे ही रखना है इसे बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं बहुत पतला भी नहीं और हाँ तेल हमने चड़ा दिया है गरम होने के लिए gas की flame को आपको high करना है इस पकोड़ों को fry करने के लिए कोई जरूरत नहीं है कि उसका इस्तेमाला जरूर कीजिएगा इसको fry करने के लिए तो यह सिंघाडे का आटा है इसलिए बहुत ज़्यादा इसको पास-पास में नहीं रखिएगा क्योंकि थोड़ा सा चिपक भी जाता है तो high flame पर इसे fry करना है ना तो बहुत problem आपको नहीं होगी बनाने में और यह बहुत ही आसानी से fry होंगे आलो को थिकनेस इसलिए हमने थोड़ी मोटी रखी है और बहुत ही जल्दी यह cook भी हो जाएंगे तो एक साइट से अब इसको पलट देते हैं दूसरे साइट भी हलगे से यह fry हो गए हैं तो इसी तरीके से पलट कर दोनों साइट से हमें इस से अच्छा क्रिस्प कर लेना है और यह इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी बस इसका बेटर है अगर आप गाढ़ा कर देंगे तो फिर यह बंत हो जाएंगे लेकिन खाने में उतना टेस्टी नहीं लगता है क्योंकि बहुत ही मोटा सा लेयर हो जाता है ना सिं फो चुके हैं यह और इसी तरीके से हम सारे आलू के पकोड़ों को फ्राइ कर लेंगे और यह देखे किते ज़्यादा यह फूले फूले है ना लग रहा है कि इसमें हमने कोई सोटा वगएरा नहीं डाला है उसकी बाद भी किता जबर जस्ती फूला हुआ है ना और कहीं से ना फट रहा है ना तूट रहा है तो कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी आप देख सकते हैं तो चलिए अब इसको हम निकाल लेते हैं फ्लेट में वैसे ब्रत में आपने बहुत तरीके की रेसिपी बना कर खाई होगी एक बार यह बहुत ही आसान सी सूपर टेस्टी रेसिपी को जरूर राई कीजेगा और यह सायदी कोई होगा जिसे नहीं पसंद आएगा बहुत यदा टेस्टी लगती है बनाने में काफी आसान है तो उमीद करते हैं कि यह रेसिपी आपको आई होगी पसंद तो वीडियो को लाई को सेयर और चैनल को सब्सक्राइब जर इसा है ग्रेट किया है जिससे इसका टेक्स्टर देखें बहुत ही गजब का लग रहा है तो इस टमाटर की चटनी में हमने केवल धनिया और हरी मिर्ची का आट किया है सेंधा नमक डाला है बस तो यह रेसिपी कैसी लगी फीडबैक जरूर सेयर कीजेगा ट्राइ करने के अगर आपको हमारी रेसिपीज पसंद आती है ना तो वीडियो को लाइक और सेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा हाँ अगर आप सिंगाडे की कड़ी और पकोडी का वीडियो देखना चाते हैं सिंगाडे के चीले का वीडियो देखना च